हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं रेनू अपने YouTube channel Pahadi Swaad with Renu में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आ गई हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज मैं जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है Arabi ki sabji, जो मैं बनाने वाली हूँ भांग डाल करके। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी अरबी की मज़ेदार सब्ज़ी भांग डाल करके। तो इसके लिए मैंने तैयारी कर ली है और मैंने चार दाने मीडियम साइज़ के अरबी धो करके काट के रख लिए हैं और साथ में मैंने ले लिया है ये भांग और साथ ही मैंने चढ़ा लिया है कढ़ाई चूल्हे पर और इसमें डाल लिया मैंने सरसों का तेल, तड़के में डाल दिया मैंने जीरा और साथ में ही प्याज भी डाल दिया। प्याज मैंने एक दाना काटा था और साथ में ही मैंने डाल दिया है अदरक और लहसुन जो मैंने सिलपट्टे भी पीस लिया था, तो इनको भी मैंने भून लिया है। और अब मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इन मसालों को भी मैंने अच्छे से भून लेना है। तो फ्रेंड्स, मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आप लोगों के साथ ऐसी रेसिपी शेयर करूं जो पारंपरिक पहाड़ी रेसिपीज हों। तो फ्रेंड्स, आज सोचा कि क्यों ना मैं Arabi ki sabji बनाती हूँ भांग डाल करके। ये जो रेसिपी है वो मैंने अपनी मम्मी से सीखी है। ये जो सब्ज़ी है वो बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स भांग डाल करके। तो सोचा क्यों ना आज मैं आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर करूं। और इसमें मैंने डाल लिया है टमाटर। टमाटर मैंने दो मीडियम साइज़ के ले लिए थे, इसको भी मैंने अच्छे से गला लेना है। ये जो सब्ज़ी है फ्रेंड्स अरबी की, वो बहुत ही टेस्टी बनती है भांग डाल करके। सर्दियों में ये हर घर में बनाई जाती है कुमाऊं क्षेत्र में। तो फ्रेंड्स, तो देखिए अब इसमें मैंने डाल लिया है अरबी और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लेना है मसालों के साथ। ये जो अरबी है फ्रेंड्स वो बहुत ही फ़ायदेमंद होती है हेल्थ के लिए। Arabi ki sabji सर्दियों में खानी चाहिए, हमारे हेल्थ के लिए ये काफ़ी अच्छी होती है। देखिए फ्रेंड्स, मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आप लोगों के साथ हेल्दी रेसिपी शेयर करूं।
और अब इसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ मेथी। ये जो मेथी है फ्रेंड्स, वो घर की ही मेथी है। आप चाहो तो इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हो। ये मेरे घर पे सूखी मेथी थी घर की ही, तो मैं ये डाल रही हूँ। देखिए इतनी मेथी मैं इसमें डाल रही हूँ। इसमें हरी मेथी अगर डाली जाती है तो उसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। मेरे पास अभी हरी मेथी नहीं है तो मैं ड्राई मेथी ही इसमें डाल रही हूँ। आप चाहो तो इसमें हरी मेथी भी डाल सकते हैं। और अब इसको मैं ढक्कन से ढक दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ढक करके लगभग आधा घंटा इसे पकाया है फ्रेंड्स। इसको पकने में थोड़ा सा टाइम लग गया है। आप चाहो तो इसे कुकर में भी बना सकते हो। मैंने इसे कढ़ाई में बनाया, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम इसने ले लिया है। आप इसे कुकर में भी बना सकते हैं, ये जल्दी से गल जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, अब ये जो Arabi ki sabji है वो बन करके तैयार हो गई है। और अब इसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ भांग, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाए थे वो मैंने पीस लिए थे। देख लीजिए, इसका मैंने पीस के रस बना लिया है। अच्छे से उसको पीस करके छन्नी में छान करके इसका रस मैंने बना लिया था। और अब इसको मैंने इसमें ऐड कर लिया है और अब इसको अच्छे से पका लेना है फ्रेंड। इसको पकाने में मुझे लगभग सात से दस मिनट इसे लगे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो Arabi ki sabji है भांग डाल करके झटपट से बन करके तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, इसको अच्छे से हमने पका लेना है। पकाते पकाते ये अच्छे से गाढ़ा हो जाता है। और ये जो सब्ज़ी है भांग डाल करके अरबी की बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। तो ये जो तरीका था मेरा अपना तरीका था। अगर आपको ये तरीका अच्छा लगा हो सब्ज़ी बनाने का तो प्लीज़ आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें। तो फ्रेंड्स देखिए, ये जो Arabi ki sabji है वो बन करके हो गई है तैयार। तो फ्रेंड्स आप भी अपने घर में ऐसे ही ट्राई करें, यकीन मानिए ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है सर्दियों के दिनों में। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और ये वीडियो देखने के लिए thank you so much. अब मिलेंगे हम अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।